हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है cricketEXPERT। तो अभी हम बात करने वाले हैं हीरो सीपीएल टी ट्वेंटी में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की, वही अटपटा टाइमिंग ग्यारह पैंतालीस वाला। तो यहाँ पर अभी हम उसके, उस मैच के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, दोनों ही टीम्स अभी तक आखिरी में है, दोनों ही टीम्स मतलब यहाँ पर अगर आप बात करो सेंट किट्स दो पॉइंट्स और यहाँ पर Jamaica Tallawahs चार पॉइंट्स, तो ये पॉइंट्स इनके खाते में है। ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस दोनों ही टीम की नहीं रही है। अब यहाँ पर आईपीएल की तरफ वो तो है नहीं कि भैया प्लेऑफ्स होंगे, तो सीधी सीधी सेमीफाइनल वन, सेमीफाइनल टू, तो यहाँ पर अगर आप देखो तो ये थोड़ा सा रिस्क है। और अगर आप देखो तो थोड़ा सा मतलब फ़ायदा भी है कि अगर आप नंबर वन पर भी रहो या नंबर चार पर भी रहो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर नंबर चार तक इन्हें आना है तो भैया सारे के सारे मुकाबले जीतने भी पड़ेंगे। दोनों टीम से मान के चलो शायद अब टूर्नामेंट से बाहर हो सकते हैं, पर जमाइका के थोड़े से चांसेस हैं। सेंट किट्स शायद ना ही आए, अब सेमीफाइनल में ना आए हैं। यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसीलिए मैं, जैसे मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था मैं रुकूंगा थोड़ी देर के लिए, तो इसीलिए रुका था कि पहली इनिंग में क्या हुआ। पहली इनिंग में वही हुआ जो मैंने आपको बताया था। बस एक शे होप मैंने, वही वाली बात है, शे होप मैंने मना ही करा था नहीं चलेगा, वो नहीं चला वैसे, पर शायद जॉन चार्ल्स का भी मैंने बोला था कि नहीं चलेगा, वो चल गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जॉन चार्ल्स मैंने रखा भी हुआ था, टिम साइफर मैंने इसीलिए रखा था कि शायद वो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर जाए, तो टिम साइफर अभी देख लेंगे, वो आया है तो वो अभी क्या करता है क्या नहीं करता, तो वो सारी की सारी अभी जो हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। पिछले जो मुकाबले इन दोनों के कुछ मुकाबले रहे हैं, दो पिछले जो मुकाबले रहे हैं उसकी मैं बात कर लूँगा। स्लो बॉलर्स की अगर मैं बात करूँ तो स्लो बॉलर्स भी हमारे पास, जैसे मैंने आपको बताया स्लो बॉलर स्पिनर दोनों के दोनों प्लेयर हमारे लिए बढ़िया रहेंगे। तो स्पिनर हमारे पास कौन था? स्पिनर था हमारे पास सिकंदर रजा, जिसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा और अभी जो है होल्डर बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। तो वो दोनों मतलब वही है स्लो बॉलर्स प्लस स्पिनर्स। अब आपको ये भी देखने को मिला कि भैया dream11 पर पहले कुछ अलग playing 11 आई और फिर बाद में कुछ अलग। पहले सुनील नारायण को खेलते हुए दिखा रहे थे, फिर उसके बाद सुनील नारायण को नहीं खिलाया। तो बिल्कुल आखिरी में, मतलब बिल्कुल आखिरी के दस मिनट में जो playing 11 आया उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देना, उससे पहले मत देना ध्यान, क्योंकि dream11 भी आजकल जल्दीबाजी में जो कर रहा है वो आपको पता है कि भैया कभी कभार playing 11 में प्लेयर्स होते हैं नहीं होते हैं। मैंने मैच भी कवर करा था जो हमारे पास, ये मैं आपको बताता हूँ कौन सा मैच है, लग्जमबर्ग टी ट्वेंटी आई जो सीरीज़ थी ना, इसमें जो सबसे पहला मुकाबला हुआ था, एक आखिरी के एक मिनट में playing 11 आई थी और वो भी बिल्कुल गलत playing 11 आई थी। तो अभी जो हम पूरी की पूरी यहाँ पर डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर वेदर रिपोर्ट की मैं बात करूं, वेदर रिपोर्ट बीस परसेंट चांसेस है रेन के। स्टार्टिंग में भी आपने देखा कि जो टॉस था थोड़ा सा डिले हुआ वेट आउटफील्ड की वजह से, तो यहाँ पर आप हो सकता है कि यहाँ पर भी वेट आउटफील्ड की वजह मतलब बारिश हो जाए, पर अभी कोई भी चांस नहीं है। अभी तो बिल्कुल साफ़ है ग्राउंड, बिल्कुल साफ़ है यहाँ पर।
जो ऊपर बादल बिल्कुल साफ़ हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अभी पूरी की पूरी डिटेल हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो अभी मुकाबला चल रहा है उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखो, जैसे मैंने आपको बताया था ओपनर नहीं चल रहा है, नहीं चला। उसके बाद यहाँ पर जे चार्ल्स आपके पास एक बढ़िया प्लेयर चला। फिर उसके बाद के मायर्स, के मायर्स आपको तीसरे नंबर पर ही आता हुआ दिखा और तीसरे नंबर का ही प्लेयर चलते हुए दिखे हैं यहाँ पर। उसके बाद हमारे पास ऐशे नर्स, फिर उसके बाद वही वाली बात, यहाँ पर मिडल ऑर्डर के प्लेयर नहीं चले। उसके बाद ऐशे नर्स और उसके बाद यहाँ पर रशीद खान बारह रन मार के गया। यहाँ पर अगर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखो, सिकंदर रजा स्पिनर दो विकेट चटका के गया। फिर उसके बाद जे सीलियस इस मैच में दो विकेट चटका के गया। ए हुसैन स्पिनर था, दो विकेट इसने भी चटकाई। यहाँ पर अगर आप देखो फवाद अहमद ने एक विकेट चटकाई। यहाँ पर कैरन पोलार्ड ने विकेट नहीं चटकाई, जो थोड़ा सा मुझे लगा कि यार इसे विकेट मिलनी चाहिए थी, क्योंकि ये जो है आपको पता है कैसी बॉलिंग करता है कैसी नहीं, पर कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरी टीम की अगर आप बात करो, अभी के लिए ट्रिनबागो नाइट राइडर दो विकेट इसने खो दी हैं। यहाँ पर अगर आप देखो सीधी सीधी बात भैया नहीं चला है, जैसे मैंने आपको बताया ओपनर नहीं चल रहा है, यहाँ पर तीसरे नंबर का प्लेयर भी नहीं चला। तो ये आप मान के चलो कि ऊपर में से तीन, ऊपर के तीन प्लेयर में से कोई एक प्लेयर रखना है आपको, आपको जो लगता है हाँ भैया ये चल जाएगा, मतलब जो ओपन करने वाले हैं, जो तीन प्लेयर हैं, जो एक वन डाउन पे आएगा और प्लस साथ में जो दो ओपन करने वाले हैं, उसमें से कोई एक प्लेयर। अब एल सिमंस के साथ अगर आप गए भी थे तो वो ये कि शायद ये बढ़िया परफॉर्म कर भी सकता है और शायद ये अभी भी आउट हो सकता है, तो वो भी हमें थोड़ा देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा भैया किसने विकेट चटकाई है, चटकाई है जेसन होल्डर ने, स्लो फास्ट बॉलर। यहाँ पर आपको पता है क्या करता है टेस्ट मैचेस में, बॉलिंग मतलब बहुत बढ़िया करता है, कप्तान भी है टेस्ट मैच का और यहाँ पर भी बढ़िया परफॉर्म करा है इसने। यहाँ पर हो सकता है आज जो ट्रिनबागो नाइट राइडर अपना पहला मुकाबला, पहला मुकाबला जो हारे हैं ये, पर अभी कुछ कह नहीं सकते। लैंडन सिमल जैसा प्लेयर अभी यहाँ पर है, फिर उसका इनका टिम साइफर है, फिर उसका कैरन पोलार्ड है, तो अभी के लिए मैच छोड़ देते हैं, जो हमें जिसके ऊपर फोकस करना है उसके ऊपर फोकस करते हैं। यहाँ पर सेंट किट्स की टीम है, यहाँ पर सेंट किट्स की आपको मिल जाएगी, ये रही सेंट किट्स की टीम जिसने पूरा जो अपना पिछला मुकाबला खेला था वो भी ये हार कर आ रहे हैं। ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही ही नहीं है इनकी। यहाँ पर जो बढ़िया बढ़िया प्लेयर हैं, जो क्रिस लिन यहाँ पर हो गए, फिर उसके बाद इवन लुइस, चल ही नहीं रहे हैं। क्रिस लिन तो रखना ही मत, सीधी सी बात है, ग्रैंड लीग में रखो, स्मॉल लीग में रखो ही मत। इवन लुइस हाँ ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो भैया नीचे के प्लेयर्स ही इनके परफॉर्म कर रहे हैं, ज़्यादा ऊपर तो मतलब ऐसा सा है कि अकाल सा पड़ा हुआ है रन्स का, वैसा वाला हिसाब है, तो वो आपको देख के थोड़ा चलना पड़ेगा। दूसरी अगर इनिंग अगर आप देखो तो उनके देखना बढ़िया, ऊपर के प्लेयर्स बढ़िया देखो। आर कॉर्नेवल छब्बीस रन, ए फ्लेचर सोलह रन, फिर उसके बाद रोस्टन चेस सत्ताईस रन। तो यही मैं आपको कह रहा हूँ, आप जो एक कॉमन हमारे पास जो वो निकल कर आया, पैटर्न निकल कर आया, वो देखना हमें। इमरान खान जैसे प्लेयर ने तीन विकेट चटकाई थी, ये इस प्लेयर ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा था पिछले मुकाबले में, तो अब ये जो है बहुत ज़्यादा टीम्स में है। बेन डंक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बॉलिंग भी करवाता हुआ दिखा मैं।
तो यहाँ पर अभी जो इससे पिछले मुकाबले की अगर मैं बात करूँ, पहले जमाइका थलावास की बात कर लेते हैं। पिछला मुकाबला ये भी अपना हार कर आ रहे हैं, इनकी परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया नहीं रही है। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये छोड़ो, आप ये देखो जमाइका थलावास, यहाँ पर क्रिस वॉल्टन दस रन और ब्लैकवुड अट्ठाईस रन। वही वाली बात भैया, तीसरे नंबर वाला प्लेयर चल रहा है, तीसरे नंबर वाला प्लेयर हर मैच में चला है, एक आधा एक आधा मैच है इसमें नहीं चला है, नहीं तो हर एक मैच में तीसरे नंबर वा, नंबर वाला प्लेयर चला है। जी फिलिप्स शायद ना कर पाए बढ़िया, तो ये आप ड्रॉप कर सकते हो, पर अभी के लिए मतलब इतना ही बेकार नहीं है भैया प्लेयर की सीधा सीधा ड्रॉप कर लो। तो ये हो सकता है कि डिफरेंशियल पिक की तरह यूज़ कर सकते हो, मतलब किसी टीम में जाएगा, किसी टीम में हमें ड्रॉप करेंगे इसे। उसके बाद एन बोनर हमारे पास एक बहुत बढ़िया पिक हमारे पास रहने वाली है, मुजीबुल रहमान और संदीप लमिचाने, इन दोनों को तो हम ड्रॉप ही नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट, तो बॉलिंग डिपार्टमेंट मेन है यहाँ पर संदीप लमिचाने दो विकेट, उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो मुजीबुल रहमान तीन विकेट, उसके बाद एफ अहमद यहाँ पर एक विकेट इसने चटकाई है, और उसके बाद कार्लोस ब्रेथवेट एक विकेट इसने चटकाई है। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ जमाइका का एक मैच देख चुके हैं हम, सेंट किट्स का एक मैच देख चुके हैं। अब दूसरी की अगर मैं बात करूँ जमाइका थलावास, इससे पिछला मुकाबला अपना जीत कर आ रहे हैं, मतलब पिछले से पिछला। फिर उसके बाद उसमें ग्लेन फिलिप्स ने छब्बीस रन मारे थे, ब्लैकवुड तेईस। तो इन तीन में से दो प्लेयर आपको रखने हैं। अब आपको कौन से लगते हैं कि अच्छा ये दो प्लेयर चल पड़ चल सकते हैं, वो दो प्लेयर रखना। अगर देखो रखना चाहो तो तीनों रख सकते हो, पर रिस्क है क्योंकि तीनों के तीनों नहीं चलेंगे। आपको पैटर्न समझ आ रहा होगा जो मैं पैटर्न आपको समझाना चाह रहा हूँ। एन बोनर एक ऐसा प्लेयर जिसे आप ट्राई कर सकते हो अपनी हर एक टीम में। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, हमारे पास बॉलिंग डिपार्टमेंट जो है, यहाँ पर अगर आप देखो बॉलिंग डिपार्टमेंट में एफ एडवर्ड हमारे पास है, मुजीबुल रहमान हमारे पास है, आंद्रे रसल, आंद्रे रसल आपको बढ़िया करके दे सकता है, संदीप लमिचाने हमारे पास। ये मुजीबुल रहमान और संदीप लमिचाने आपको पता है कंसिस्टेंसी से रन बना रहे हैं, तो ये हमें नहीं ड्रॉप करने हैं। उसके बाद उससे पिछला मैच जो सेंट किट्स खेल कर आ रही है वो बढ़िया टीम, मतलब जैसे इस बारबाडोस के खिलाफ जीत कर आई थी, बारबाडोस सेंट किट्स से बहुत ज़्यादा बढ़िया, उसमें हुआ क्या था, इवन लुइस मार के गया था। तो ये आपको देख के चलना है यार। क्रिस लिन सीधी सी बात है, ग्रैंड लीग में यूज़ करो, एक आधी स्मॉल ग्रैंड लीग में यूज़ कर लो और एक स्मॉल लीग में यूज़ कर सकते हो बस। उसके बाद अगर मैं बात करूँ रामदीन हमारे पास है बीस रन इसने मारे, बेन डंक ने बाईस रन मारे। यहाँ पर अगर आप इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट में देख लो, सोहेल तनवीर हमारे पास बढ़िया एक ये प्लेयर है जो आपको शायद बैटिंग भी करवा के दे देगा, मतलब अगर इसकी बैटिंग आई ना तो आपको बैटिंग भी बढ़िया करके दे देगा। आर एमिरेट आपको कटर डाल के दे देगा, बहुत बढ़िया प्लेयर। जॉन जैगर एक ऐसा प्लेयर जिसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा था। और उसके बाद इमरान खान एक ऐसा प्लेयर जिसने भी ठीक ठाक अभी पिछले मुकाबले में बहुत बढ़िया परफॉर्म करके गया है। तो यहाँ पर पिछले दो मुकाबले हम देख चुके हैं दोनों टीम्स के। अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं।
टीम की बात करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जी फिलिप्स हमारे लिए एक बहुत बढ़िया पिक रहने वाला है, सी वॉल्टन। जैसे मैंने आपको बताया दोनों में से कोई एक प्लेयर आप रख सकते हो। अब देखो सी वॉल्टन सबके सब ग्रैंड लीग में लेकर जा रहे हैं, आप भी लेकर जा सकते हो, स्मॉल ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दिनेश रामदीन आपके पास है, दिनेश रामदीन अगर आप ट्राई करना चाहो अपनी स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, स्मॉल ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो, पर स्मॉल ग्रैंड लीग में ज़्यादा ट्राई करना, ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर स्मॉल ग्रैंड लीग में यहाँ पर G Philip small league, D Dinesh Ramdin हमारे पास जो है स्मॉल ग्रैंड लीग और सी वॉल्टन ग्रैंड लीग, ठीक है। तीनों के तीनों प्लेयर आपको बता दिए कौन कौन से प्लेयर कहाँ कहाँ पे। अब बैटिंग सेक्शन, इवन लुइस बहुत बढ़िया पिक हमारे लिए स्मॉल लीग में भी ग्रैंड लीग में भी, Ben Dunk grand league captain, R Powell और उसके बाद Chris Lynn. Chris Lynn try कर रहे हो ग्रैंड लीग में कप्तान रख लो सीधा सीधा, हो सकता है शायद चल जाए आज के मुकाबला। इतना मतलब इतनी बेकार फॉर्म में तो मैंने क्रिस लिन को कभी नहीं देखा है। बीबीएल की भी अगर मैं बात करूँ तो भैया एक आधे मैच में मार जाता है। मुझे एक सीज़न याद है जिसमें इसने पूरा सीज़न कुछ भी नहीं करा था और आखिरी के मतलब एक दो मैचेस में इसने सौ सौ भी ठोके थे, तो वहाँ वैसा कुछ हो सकता है यहाँ पर, तो वो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, एज इसे कप्तान ट्राई कर सकते हो। एंड बोनर आपके पास एक ऐसा प्लेयर जिसने हर एक मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, तो एन बोनर हमें आ, मैं तो मतलब हर एक मैच में ट्राई करने वाला हूँ, हर एक टीम में ट्राई करने वाला हूँ एन बोनर को। यहाँ पर अगर आप देखो मेरी टीम कैसे बनने वाली है, जी फिलिप्स, उसके बाद इवन लुइस, बेन डंक, उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एन बोनर, यहाँ पर आर पॉवल नहीं लेकर जा रहा हूँ, आर पॉवल वैसे लोगों ने बहुत लिया है पर मैं नहीं ले रहा हूँ। उसके बाद जे ब्लैकवुड एक ऐसा प्लेयर जिसे मैं शायद ट्राई कर सकता हूँ, पर अभी के लिए नहीं, डिफरेंशियल पिक हमारे लिए। उसके बाद आसिफ अली आप ट्राई कर सकते हो, आसिफ अली एक बहुत बढ़िया पिक रहने वाला है। एन बोनर के ऊपर आप आसिफ अली को भी लेकर जा सकते हो अगर आपको लगता है एन बोनर बढ़िया परफॉर्म नहीं करेगा। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ऑलराउंडिंग सेक्शन, आंद्रे रसल तो कोई भी नहीं छोड़ने वाला है। सोहेल तनवीर हमारे पास है, कार्लोस ब्रैथवेट हमारे पास है, तीनों के तीनों प्लेयर रख लो क्योंकि कार्लोस ब्रैथवेट स्लो बॉलिंग आपको करवा के देगा, आंद्रे रसल स्लो बॉलिंग करवा के देगा। सोहेल तनवीर बैटिंग भी बहुत बढ़िया कर लेता है आजकल और बॉलिंग भी मतलब आपको बढ़िया करवा के दे देगा। यहाँ पर ये तीनों प्लेयर बढ़िया हैं। उसके बाद यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन चार बचे हैं, चारों के चारों बॉलिंग में उठाने हैं। यहाँ पर मुजीबुल रहमान, आर एमिरेट और यहाँ पर संदीप लमिचाने, ये तीनों प्लेयर तो हर एक टीम में आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर संदीप लमिचाने शायद एक आधी टीम में आपको ना भी दिखे क्योंकि इसकी सिलेक्शन अगर आप देखो तो 68% है, तो जब तक मैच शुरू होगा तब तक आप मान के चलो अगर ये playing 11 में आ जाता है ना तो ये 75 तक पहुँच जाएगी सिलेक्शन इसकी। जे जैगर और इमरान खान, इमरान खान मुझे लग रहा है बहुत बढ़िया परफॉर्म कर जाएगा और स्पिनर का यहाँ पर दबदबा भी रहा है, तो उस हिसाब से अगर आप देखो तो इनके प्लेयर्स हमने आर एमिरेट यहाँ पर कर लिया और सोहेल तनवीर, दो फास्ट बॉलर्स जो कटर डाल सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर संदीप लमिचाने और यहाँ पर जो हमारे पास इनके दो स्पिनर हो गए और यहाँ पर दो फास्ट बॉलर हो गए। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, इनका मैंने स्पिनर कोई नहीं ट्राई करा है, तो स्पिनर हमारे पास कौन है, इमरान खान, बहुत बढ़िया स्पिनर है, तो इसीलिए मैं इमरान खान। और ये समझो कि भैया क्यों स्पिनर और क्यों इमरान खान ही, क्यों मतलब मैं जे जैगर्स के साथ नहीं जा रहा हूँ, क्यों मैं स्पिनर के साथ जा रहा हूँ, क्यों नहीं हो, आप कॉम्बिनेशन बनाना सीख जाओ, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ स्कॉटरेल आपके पास बहुत बढ़िया पिक रहने वाला है, अगर ये खेल जाता है तो। नहीं खेलता तो वो ये इंजर्ड हो गया था पिछले मुकाबले पीछे पीछे मुकाबले में, पिछला मुकाबला इसने खेला नहीं। उसके बाद है फेडवर्ड एक ऐसा प्लेयर जो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद इस सोडी को नहीं खिलाया जा रहा है। वी परमोल एक ऐसा प्लेयर जिसने पहले मुकाबले में दो विकेट चटकाई थी, उसके बाद मतलब खिलाया ही नहीं गया इतना। यहाँ पर आपके पास यही टीम मेरे हिसाब से तो यही बढ़िया रहनी चाहिए। अब आप आपके पास क्या क्या पिक्स हैं वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर कप्तान वाइस कप्तान की अगर मैं बात करूँ, इवन लुइस के साथ भी लोग जा रहे हैं, जी फिलिप्स के साथ भी लोग जा रहे हैं, पर मैं जाऊँगा सेफ, मैं जाऊँगा आंद्रे रसल के साथ। और वाइस कप्तान जो मैं जाने वाला हूँ ना, वो जाने वाला हूँ मैं मुजीबुल रहमान या तो आर एमिरेट। अगर आप चाहो तो भैया स्मॉल लीग में ना ये मुजीबुल रहमान और आर एमिरेट को भी ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कप्तान। मैंने वैसे मैंने रखा हुआ है एक आधी टीम में, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वो टीम मेरी स्मॉल लीग की है। वैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो अभी के लिए जो मैं लेकर जा रहा हूँ वाइस कप्तान यहाँ पर मुजीबुल रहमान ले चलते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो, क्योंकि इसी टीम के जीतने के चांसेस हैं, मतलब Jamaica Tallawahs के ज़्यादा जीतने के चांसेस हैं। मुझे नहीं लगता कि सेंट किट्स यहाँ पर हमें जीतती हुई दिखेगी, तो इसीलिए जो है मैं Jamaica Tallawahs के प्लेयर्स भी रखे हुए हैं। और यहाँ पर अगर आप देखो, हो सकता है Jamaica Tallawahs की टीम मतलब ज़्यादा बढ़िया भी परफॉर्म कर जाए, इसीलिए यहाँ पर Jamaica Tallawahs के कप्तान वाइस कप्तान भी मैंने पहली टीम में रखे हैं। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, Mujeebur Rahman as a captain, vice कप्तान आर एमिरेट, फिर उसके बाद दिनेश रामदीन, उसके बाद जी फिलिप। दिनेश रामदीन की जगह आप यहाँ पर आंद्रे रसल रख सकते हो। आंद्रे रसल नहीं रखा इसीलिए स्मॉल ग्रैंड लीग की टीम है, नहीं तो आंद्रे रसल रख लो, small league head to head के लिए बहुत बढ़िया। Evin Lewis, Ben Dunk, R Powell, Sohail Tanvir, उसके बाद यहाँ पर कार्लोस ब्रैथवेट, इमरान खान, फिर उसके बाद संदीप लमिचाने। ये पूरी की पूरी टीम हमारे लिए अभी के लिए स्मॉल ग्रैंड लीग। पर अगर आप ये चेन दिनेश रामदीन की जगह प्लेयर ले लेते हो आंद्रे रसल, तो ये आपके लिए head to head small league की बहुत बढ़िया टीम बन जाएगी। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर अगर आप देखो भैया कप्तान जो मैंने रखा हुआ है वो रखा हुआ है आंद्रे रसल, और वाइस कप्तान जो मैंने रखा हुआ है वो रखा हुआ है यहाँ पर हमारे पास सोहेल तनवीर। यहाँ पर दोनों के दोनों प्लेयर सेफ हैं। फिर उसके बाद जी फिलिप, यहाँ पर इवन लुइस, बेन डंक, आसिफ अली, फिर उसके बाद कार्लोस ब्रेथवेट, जे जैगर रखा हुआ है, यहाँ पर इमरान खान नहीं रखा हुआ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा डिफरेंशियल पिक्स यूज़ करे हैं। तो ये आप देखो, ये स्मॉल ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो और स्मॉल लीग में। स्मॉल लीग में क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि अगर आप देखो जे जैगर और इमरान खान दोनों एक ऐसे प्लेयर जो आप डिफरेंशियल पिक में यूज़ कर सकते हो, दोनों बढ़िया हैं, दोनों में से कोई भी विकेट चटका सकता है, पर इमरान खान के थोड़े ज़्यादा चांसेस हैं, इसीलिए मैंने इमरान खान रखा हुआ था। अब यहाँ पर अगर आप देखो ये पूरी की पूरी टीम अगर आप चाहो स्मॉल ग्रैंड लीग में, अगर आप चाहो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर तीसरी और आखिरी टीम, मतलब चौथी और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूँ, ग्रैंड लीग की टीम है, Evin Lewis as a captain और G Philip as a vice कप्तान, फिर उसके बाद बेन डंक, फिर उसके बाद यहाँ पर आसिफ अली हैं, सोहेल तनवीर हैं, आदिल रसेल है, फिर उसके बाद कार्लोस ब्रेथवेट हैं, आर एमिरेट, इमरान खान, संदीप लमिछाने और मुजीबुल रहमान। पूरी की पूरी टीम है बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई देखिए ग्रैंड लीग में ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। ग्रैंड लीग में अगर आप चाहो बेन डंक को भी कैप्टन बना सकते हो। ग्रैंड लीग में क्रिस लिन पक्का ट्राई कर लेना। यहाँ पर मैंने ट्राई नहीं करा है पर आपको बोल रहा हूँ ग्रैंड लीग में क्रिस लिन पक्का ट्राई कर लेना। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।